हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का फिर से स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज के वीडियो में चार ऐसे ब्रेकआउट वाले स्टॉक लेके आए हुए हैं जो कि swing trading के लिए काफ़ी बढ़िया है, जो कि अच्छा खासा रिटर्न निकाल के दे सकता है। तो चलिए देखते हैं वो चार स्टॉक कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले नंबर पे है दीपक नाइट्रेट, जिसका चार्ट अभी खोले हुए हैं। तो आपको बताना चाहेंगे कि ये फरवरी 2022 से ही इस रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है। जो ब्लू कलर का लाइन है ये बहुत ही मेजर रेजिस्टेंस है जिसको फरवरी 2022 से ही फेस कर रहा है। तो पहला रेजिस्टेंस यहाँ पे मिला, दूसरी बार यहाँ पे मिला, तीसरी बार यहाँ पे मिला और चौथी बार यहाँ पे मिला। और फाइनली दोस्तों अब जाके इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया है, वो भी अच्छे वॉल्यूम के साथ। नीचे में वॉल्यूम भी अच्छा है तो इसको रियल ब्रेकआउट माना जा सकता है क्योंकि वॉल्यूम अच्छा है और उसके बाद अच्छा कैंडल के साथ ब्रेकआउट दिया है। अब दोस्तों सही समय आ चुका है एंट्री करने का। अगर यहाँ पे एंट्री बनाया जाता है तो एसएल मात्र 2370 के आसपास होगा और टारगेट दोस्तों इसका पहला टारगेट 2680 के आसपास है। और अगर इसको ब्रेक कर देता है तो अपना सेकेंड टारगेट को बहुत आसानी से और बहुत जल्दी हिट कर सकता है, जो कि उनतीस सौ उनतीस के आसपास है। तो सही समय और सही मौका आ चुका है एंट्री करने का। अगर थोड़ा भी लेट करेंगे तो प्राइस ऊपर चला जाएगा और ऊपर जाने के बाद एंट्री करने का कोई मतलब नहीं बनता है। यहाँ अभी जहाँ पे प्राइस चल रही है सही समय है एंट्री करने का। यहाँ पे रिस्क कम, देखिए रेड वाला कलर कितना कम एरिया में है और ग्रीन कलर कितना ज़्यादा एरिया में है, मतलब रिस्क कम और रिवार्ड ज़्यादा यहाँ पे मिलने वाला है। तो चलते हैं गाइज अपने दूसरे वाले स्टॉक की ओर, जिस स्टॉक का नाम है चंबल फर्टिलाइज़र। ये फर्टिलाइज़र का स्टॉक है, ये भी मई 2022 से रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है। पहले यहाँ रेजिस्टेंस मिला, फिर दूसरी बार यहाँ मिला और तीसरी बार यहाँ रेजिस्टेंस जोन के आसपास आया, थोड़ा सा नीचे गया, पुल बैक लिया और अच्छे मोमेंटम के साथ अब ब्रेकआउट दिया। यहाँ पे देख सकते हैं अच्छे मोमेंटम और अच्छे वॉल्यूम, अच्छे कैंडल, जो बोला जाए मतलब अब पूरे तैयारी के साथ ब्रेकआउट दिया है। अब दोस्तों ये ब्रेकआउट देने के बाद सही समय आ चुका है एंट्री करने का। अगर यहाँ पे एंट्री किया जाएगा ना तो बहुत ही कम यहाँ पे एसएल होगा। देख सकते हैं रेड कलर कितना कम एरिया में है और मिलने को कितना ज़्यादा यहाँ पे रिवार्ड है। इसका टारगेट बहुत ही बड़ा होगा, पाँच सौ चौदह के आसपास इसका टारगेट होगा और एसएल तीन सौ अंठावन के आसपास होगा। प्राइस चल रहा है तीन सौ बहत्तर रुपया के आसपास। तो यहाँ पे एसएल बहुत छोटा, मतलब रिस्क कम और रिवार्ड ज़्यादा यहाँ पे है, क्योंकि अभी ब्रेकआउट हुआ है। ब्रेकआउट के बाद अच्छा खासा मोमेंटम मिलता है, जिसके वजह से बहुत ज़्यादा रिवार्ड मिलने के चांसेस हैं। तो चलते हैं गाइज अपने अगले वाले स्टॉक की ओर, जो कि बहुत ही फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है एफएमसीजी की, जिसका नाम है ब्रिटानिया।
इसमें दोस्तों राउंडिंग बॉटम टाइप का पैटर्न बनाया है, जिसका ब्रेकआउट हो चुका है यहाँ पे। और अच्छे वॉल्यूम के साथ ग्रीन कलर का कैंडल देखिए, मतलब ग्रीन कलर कैंडल पे कितना अच्छा वॉल्यूम देखने को मिल रहा है, जो कि कंटिन्यू वॉल्यूम है। तो यहाँ से लगातार हायर हाई बनाता जा रहा है, मतलब back to back green colour का कैंडल बनाता जा रहा है। प्राइस बहुत तेज़ी से ऊपर गया है अच्छे वॉल्यूम के साथ, तो जिसके वजह से इसका मोमेंटम बरकरार रहेगा और काफ़ी तेज़ी से ऊपर जाने की संभावना है, क्योंकि ब्रेकआउट दे चुका है अपने राउंडिंग बॉटम का। तो दोस्तों अगर अभी एंट्री करना चाहते हैं तो यहाँ पे एंट्री बना सकते हैं, जिसका प्राइस चल रहा है तिरपन सौ पैंतीस रुपया के आसपास, सॉरी बावन सौ पाँच हज़ार दो सौ पैंतीस रुपया के आसपास इसका प्राइस चल रहा है। यहाँ पे एंट्री बनाते हैं तो इक्यावन सौ पैंतालीस रुपये के आसपास आपका एसएल होगा, जो कि एसएल को स्ट्रिक्टली फॉलो करना होगा, क्योंकि भरोसा नहीं, प्राइस ऊपर जाएगा तो फ़ायदा होगा, लेकिन नीचे जाएगा तो नुकसान होगा, कम से कम नुकसान हो, इसलिए एसएल लगाना ज़रूरी है। अब दोस्तों अगर ऊपर जाता है तो टारगेट कहाँ रहेगा? टारगेट रहेगा 6000 के आसपास, वहाँ पे हम लोगों को profit बुक करना है। तो चलते हैं गाइज अपने अगले वाले स्टॉक की ओर, जो कि आज का लास्ट स्टॉक है, जिसका नाम है विप्रो। अब विप्रो के दिन बदलने वाले हैं। ये जून 2022 से ही इस रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है। ब्लू वाला लाइन जो है बहुत ही स्ट्रांग रेजिस्टेंस है, 2022 से ही इसमें सफ़र कर रहा है। यहाँ पे रेजिस्टेंस मिला, फिर यहाँ रेजिस्टेंस मिला, फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस मिला। फाइनली दोस्तों अब इसको ब्रेक किया है। ब्रेक करने के बाद बैक टू बैक दो ग्रीन कैंडल लगातार अच्छे वॉल्यूम के साथ अच्छा कैंडल बना के ब्रेकआउट दिया है। तो ये मोमेंटम दोस्तों बरकरार रहेगा। इसके पीछे का कारण ये है कि अमेरिका का इसका मेजर सॉरी अमेरिका से इसका मेजर रेवेन्यू आता है और अमेरिका का स्थिति कुछ सही नहीं चल रहा था पिछले करीब दो साल से। अब स्थिति सुधर रहा है, जिसके वजह से स्टॉक में भी अच्छा प्रदर्शन देखने को मिल रहा है, जिसके वजह से ब्रेकआउट हुआ है, अच्छा मोमेंटम देखने को मिल रहा है। तो ये कंटिन्यू जारी रहेगा। अगर कुछ दिन जारी रहता है तो दोस्तों अच्छा खासा इसमें मोमेंटम देखने को मिल सकता है और अपने ये टारगेट को बहुत आसानी से हिट भी कर सकता है। 616 रुपया के आसपास इसका टारगेट है, जिसको बहुत आसानी से हिट कर सकता है। तो अभी स्टॉक का प्राइस चल रहा है चार सौ छियासठ रुपया के आसपास, जो कि एंट्री करने का सही समय है। अब दोस्तों एसएल का बात करें तो एसएल चार सौ पच्चीस रुपये के आसपास आपको लगाना होगा, क्योंकि ऊपर जाएगा तो profit होगा ही होगा ग्रीन कलर के ग्रीन जोन में, लेकिन अगर प्राइस थोड़ा सा नीचे आने लगेगा रेड जोन में यहाँ पे, तब दोस्तों आपको नुकसान होगा। तो कम से कम नुकसान हो, इसलिए यहाँ पे आपको एसएल ध्यान में रखना है, मतलब एसएल लगा के ही ट्रेड बनाना है। तो दोस्तों ये रहे आज के चार स्टॉक, जिस चारों स्टॉक का नाम बताएं, एनालिसिस बताएं। चारों के चारों स्टॉक में ब्रेकआउट हुए हैं। ब्रेकआउट के बाद अच्छा मोमेंटम देखने को मिलता है, जिसके वजह से हाईली चांस है कि टारगेट बहुत आसानी से और बहुत जल्दी हिट कर सकता है।
तो उम्मीद करते हैं कि चारों स्टॉक का एनालिसिस आपको पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस कर दीजिए। तो चलिए चलते हैं, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में।